नवस्कार भी हार न्यूस देख रहे हैं आप मैं हूँ सूमन राज नवादा के हिस्वा में एक कोचिंग संचालर के साथ मारपीट का मामला सामने आया है मारपीट की वज़ा रंगदारी मांगना बताया गया जानकारी का नुसार हिस्वा थाने के नरहट रोड अस्थित मारग दर्शन कोचिंग संचालर के साथ मारपीट की गई मामली की जानकारी हिस्वा थाने को दी गई है थाने में आवेदन देकर कारवाई के मांग की गई है नवादा में हिस्वा थानशित्र के महदेवा गाउं में जमीन के मामले को लेकर दो पक्षों में जमकर मार पीठ हुई जिसमें काई लोग जक्मी बताए जा रहे हैं वहीं घटना को लेकर हिस्वा थाने में लिखी दावेदन देकर न्याय की गुहार पिड़ितने लगाई है मुगामल शेहर में इन दिनों लूट पार्ट की घटनाई बढ़ गई हैं खासकर बैंकों के आसपास लोगों को निशाना बनाया जा रहा है एक बर फिर से बैंक आप बरौदा में एक महिला वेवसाई को बाहर बुला कर दो बाइक सवाल लुटेरू ने महिला से 65,000 रुपे लोट लिए महिला में बबस आई मेरा देवी बैंक में रुपे जमा करने गए थी पूरी घटना से से टीवी में कया दो गई है मुकामपोले से से टीवी के आदार पर लुटेरू को दबोचने की कोशिच कर रही है मुतियारी से एक बड़ी खबर सामने आई जहां अब पुलिस पिटाई से एक शक्स की मौत हो गई इस गटना में मृतक के बेटे ने थानप्रवाडी के साथ अन्य सहयोग्यों पुलिस कर्मियों पर हत्या के मुकदमे के लिए आफितन दिया है मामला जिली के विप्रा थानथ शित्र की बताई गई तरहसल देर रात थानथ शित्र के कुऊरपुर गाओं ने वासी गिरफ्तारी के बाद धानध के आदेश पर उनके पिता के पोलिस द्वारा जम कर पिटाई की गई जिससे कि उसकी मौत हो गई में घटना के बाद मृतक के पड़ जन अस्पताल में पहुंची और जब कर हंगामा किया अब पूरा एकदम मार रहा हैं इतना दिन से फाराडी में चल रहा था आज हत्य चड़ा है उसमें वह अखलेश इन हैं वह बोल लाए कि साला के उठा के सीरी पर से फेक वाज मुएए कि चले के बैगर रहे के सीरी पर से उठा के नगीना परमोद और वह अखलेश अनिता सब लोग मिलके उठा के वह से भी एक आदमी से उठने वाले हैं नहीं सब आदमी मिलके उठा के से फेका लोग नीचे और घसीट के नीचे हैं वह उसी टाइम में बेसूद हो गया थे अब इस परकार पर यह एक डीलर आदमी है किसी को भी यह टोटल गरामी नहां पर खड़े है किन्हीं को भी मालूम नहीं है जिए हमारे उपर केस कौन सा है कौन सा और जदी किसी परकार का कोई केस है तो पहले इंफरमेशन करना चाहिए किसी परकार का कोई इंफरमेशन नहीं हुआ और रात में दवी इतना ज्यादा जिलमत लगा जैसे किसी आतंकवादी को पकड गई सूचना मिलने के बाद पोलिस ने शौक को कब से मिले कर पोस्ट माटन के लिए भेज दिया है और आगे की चान बेन में जुट गई है नया करुबार और नशेडियो पर अंकुष लगाने के लिए लगातार पुलिस के द्वारा कारवाई की जा रहे हैं सिकड़ी में विगुसराई में बरावनी डेल थाने के पुलिस ने नशे की हालत में स्टेशन परिसर से एक यूवक को गिराफतार किया है यूवक की पैचान भगवान पुर्थानशित्र के अतरुवा निवासी हरे राम ताती के रोपे की गई फिलान पुलिस ने उसे मेडिकल चांच के लिए सदर स्पतार भेजा है अररिया श्रार में भगवान कृष्ण के ये छठी पाई ठाकूबाडी में कारिक्रमों की धूम रही जिसमें पूरा महौल भक्ती में हो गया। वर्षाली से एक खाबर है सहदोई प्रखन के सहदोई उपी शित्र से जहां ग्याग चोरों ने एनच 322 इस्थे दो दुकानों में चोड़ी की वर्दात को अंजाम देते वे करिब लाखो रुपे के चोड़ी कर ली जानकारी के मुताविक अग्याग चोरों ने मरूज किराना और उसी कैमपस में अस्थेत रूप श्री अलंकार को अपना निशाना बनाया चोरों ने इस अक्षिश पाने की नियसे सिसी टीवी के डी वी आर के वे चोड़ी कर ली वहीं सहदो योपी के पोलिस पूरे मामले की चार्च में जुट कई है क्या मामला है? चोरी का मामला है. कब हुआ है? रात के दो बज़े के तीन बज़े आज पास होगा है. कैसे परवेस किया होगा? उपर के दुआर से किया है, उपर शिरी स्वेचर के उपर से कमारे के चोरी होगा है. कितना के समान चोरी होगा? लम सम मेरा साट-सातर हजार का अपकी गल्ले की दुकान है और कहां चोड़ी होगा है और सुना चाले की दुकान हो गई है और सटर गिरी लूडर तोर दिया है काउंटर रूटर सब तोर दिया है और अल्मारी भी तोरने का कोशिस किया है जो शती गरस्त हो गिया है कितना का समान अपका गया होगा? ओई सम्थिंग दो लाक रुप्या और इसी के साथ अभी के लिए बस इतना ही तमाम अफ्रेट्स के लिए आप बने रहें बिहार न्यूस के साथ नमस्कार